हेलो दोस्तों, मैं आशीष अहलावत एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। देखिए, मैं आपको बताने आया हूं एमपी में कांस्टेबल, एक्साइज कांस्टेबल की वैकेंसी आई है। जो आबकारी पुलिस होती है उसमें कांस्टेबल की वैकेंसी के बारे में बताने आया हूं। आप में से जिसने वो फॉर्म फिल कर लिया हो तो बहुत अच्छा है, अगर आपने फिल नहीं किया है, ये वैकेंसी 10 दिसंबर को अनाउंस हुई थी, जिसकी लास्ट डेट 29 दिसंबर है। उससे पहले आप जल्दी से जल्दी ये फॉर्म फिल कर दीजिए। उसी के बारे में मैं आपको बताने आया हूँ। बहुत ही अच्छा मौका है आप लोगों के पास। और इस टाइम पे आप ये भी देख रहे हो कि अलग-अलग डिपार्टमेंट में बहुत सारी वैकेंसी आई हुई है। उनका जो थोड़ा-थोड़ा अंतर है Syllabus में, उनका जो Syllabus है लगभग लगभग सेम है। पूरी चीज़ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जी। देखिए, मैं आपको बता देता हूँ, इसकी जो स्टार्टिंग डेट थी वो 10 दिसंबर थी और लास्ट डेट जो है वो 29 दिसंबर है। इसलिए 29 दिसंबर से पहले आप फॉर्म फिल कर लीजिएगा। एज जो है वो 18 से 33 साल तक आप इसके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसमें आपका एक पेपर होगा, 100 नंबर का एक ऑनलाइन पेपर होना है, जिसमें 2 घंटे आपको टाइम दिया जाएगा जी। फिर से सुनिएगा, 100 क्वेश्चन होंगे, 100 ही नंबर का होगा और 2 घंटे टाइम दिया जाएगा। क्या क्या होगा उसमें? उसमें आपका 40 क्वेश्चन होंगे जी सामान्य ज्ञान के, जनरल अवेयरनेस, जिसमें थोड़ा सा आपका स्टैटिक्स जी के और बाकी करंट अफेयर रहेगा। ये आपका होगा 40 क्वेश्चन। उसके बाद रीजनिंग के होंगे जी 30 क्वेश्चन और 30 क्वेश्चन होंगे साइंस प्लस जनरल एप्टीट्यूड, जो मैथ होता है आपका, एप्टीट्यूड होता है, बाकी 30 क्वेश्चन उसके होंगे। एक क्वेश्चन 1 नंबर का होगा और नेगेटिव मार्किंग इसमें कोई नहीं है जी। तो ये चीज आपको पता लग गई है, आप इस पे अपना काम करना शुरू कर दीजिए। देखिए, हमारी जो वेबसाइट है उस पे बहुत से लोग काम कर रहे हैं, उस पे हमने आप लोगों के लिए फ्री में बहुत सारे टेस्ट प्रोवाइड करा रखे हैं। आप वहां पे एक बार विजिट कीजिएगा, सरकारी नौकरी एग्जाम्स डॉट कॉम, वहां पे एक बार विजिट कीजिएगा। आप फ्री में बहुत सारे टेस्ट वहां पे अवेलेबल है, उन्हें अलग-अलग डिपार्टमेंट के अलग-अलग तरह के टेस्ट को जाकर लगा सकते हैं और आप उसमें अपनी रैंक भी देख सकते हैं कि आप कहाँ पे अभी स्टैंड कर रहे हैं। अगर आपका कोई और सजेशन होगा तो आप मुझे बताइएगा। अब इसमें क्या होता है, देखो एक चीज देखते हैं और इसमें क्या होता है कि मान लीजिए अभी आपने फॉर्म भरा है और इसका पेपर होना है 20 फरवरी को, इसका पेपर होना है जी, 2 शिफ्ट में पेपर होगा। तो कुछ लोग ऐसे होंगे कि अभी पढ़ना स्टार्ट करेंगे ही नहीं। तो जिसने पढ़ना स्टार्ट नहीं किया वो तो फिर नेक्स्ट टाइम दूसरा पेपर ढूंढता रह जाएगा कि अब कौन सा फॉर्म आने वाला है, ये क्या होने वाला है। हर बार आप ये देखिए, जो सिलेक्शन पाने वाले बच्चे होते हैं वो इतने से होते हैं जी, मुश्किल से 2% 3%।
बाकी जो होते हैं वो हर बार वही होते हैं, फॉर्म ढूंढेंगे कि कौन सा फॉर्म आया हुआ है और उसे ढूंढने के बाद फिर क्या करेंगे, पूरे जोश में उस फॉर्म को फिल कर देंगे और उसका पढ़ाई भूल जाएंगे, पढ़ेंगे है ही नहीं। देखो भगवत गीता में भी एक चीज़ लिखी है, जो अट्ठारहवां अध्याय है ना, उसमें जो सबसे मेन चीज़ है वो ये है कि आदमी के जीवन का एक उद्देश्य होना चाहिए। पहली चीज़ कि आपके जीवन का एक उद्देश्य होना चाहिए, फिर उस उद्देश्य पे आपको काम करना है, अपना कर्म करना है, एक साधना साधनी है, वो कर्म हुआ आपका। अगर आप कर्म कर रहे हैं तो उसका फल जरूर मिलता है। पहली चीज उद्देश्य, दूसरी चीज है जी कर्म, और कर्म के बाद जो तीसरी चीज आती है वो आती है धैर्य। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। कई बार ये होता है कि हम मान लीजिए किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें हमें इस बार सफलता नहीं मिल पाई, तो उसमें अपना धैर्य नहीं खोना है, एक बार फिर से लगना होगा। लेकिन दो दो चीजें होती है, एक विफल आदमी में और एक जो फेल हुआ है उस आदमी में क्या अंतर है। मान लीजिए मैंने पेपर दिया और मैं खूब मेहनत की है और उसके बावजूद मैं फेल हो गया, तो मुझे अपने आप पर प्राउड ये रहेगा कि कम से कम मैं लड़ा तो हूं। और जो बिना लड़े ही फेल हुआ है उसे ये लगेगा कि ये भी फेल है और मैं भी फेल हूं। नहीं जी, आप बिल्कुल अलग हो उससे जो लड़कर फेल हुआ है। कम से कम युद्ध के मैदान में आप लड़े तो हो। फेल होना एक अलग चीज है, वो पार्ट ऑफ सक्सेस ही है फेल होना। मैं आपको अपने बारे में बताऊंगा, मैंने दस एग्जाम दिए होंगे, फेल हुआ, उसके बाद फिर जो भी एग्जाम दिया टॉप भी किया, बहुत अच्छे मार्क्स भी आए। मैथ में एसएससी सीजीएल में दो सौ में से दो सौ भी आए हैं। तो मेन चीज ये है, जो फेलियर है ना वो आपके पार्ट ऑफ सक्सेस का ही हिस्सा है, लेकिन बिना लड़े फेल होना वो गलत चीज है। और वो लोग मूर्ख हैं जो लड़े हुए फेल को और बिना मेहनत किए हुए फेल को एक ही जगह देखते हैं, दोनों अलग हैं। अब जब आप सेकंड टाइम स्टार्ट करोगे तो आपको पूरी जीरो परसेंट से स्टार्ट नहीं करना, आपको fifty percent, sixty percent, seventy percent से स्टार्ट करना होगा। और इस बार क्या होगा कि लास्ट टाइम आप बिल्कुल बॉर्डर पर रह गए थे, इस बार आप उसको हो सकता है कि अच्छी रैंक से क्लियर कर जाओ। इसलिए जो पढ़ाई है ना वो कभी भी आपकी ऐसा नहीं होता कि विफल हो गया, हमेशा आपके काम आती है। तो मैं आपको बता रहा था, गीता में ये लिखा हुआ है, पहला चीज होता है आपका उद्देश्य, कि आप जीवन में क्या करना चाहते हो, क्या एम है आपका, क्या गोल साधे हुए हो। दूसरी चीज होती है आपके कर्म, उस उद्देश्य पर, पर अपने कर्म स्टार्ट कीजिए कि आप किस तरीके से उसको अचीव करोगे, अपने माइंड को उस तरह ट्रेन कीजिए। तीसरी चीज होती है जी धैर्य।
जो आपको किसी भी परिस्थिति में नहीं खोना है। और धैर्य के बाद जो चौथी चीज आती है वो आती है जी भगवान का साथ, जिसे कुछ लोग किस्मत कह देते हैं। मतलब पढ़ते टाइम माइंड में नेगेटिविटी आती है। बहुत से लोग, बहुत से दोस्त ये भी कह देते हैं जब नेगेटिविटी आ, आ, आ जाती है कि आप ये वेबसाइट पे ये देख लीजिए, उससे माइंड शांत नहीं होगा। माइंड शांत दो ही चीज़ों से होगा, या तो एक्सरसाइज से या फिर मंदिर भगवान से या मस्जिद, जहां भी आप जाते हो, या गुरुद्वारा। तो आपको उसमें क्या करना है कि आपको पढ़ते टाइम स्पेशली भगवान से जरूर जुड़ना है। उससे क्या होगा, जो एग्जाम टाइम में आपके माइंड में प्रेशर आता है, आपका माइंड कई बार ये होता है कि ब्लॉक सा हो जाता है, काम नहीं करता, घबराहट होने लगती है एग्जाम में, वो सब चीज़ें आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो वो जो वो होता है ना किस्मत, किस्मत का भी एक दायरा है। अगर आप इतना पढ़ कर गए तो इतना दायरा, इतना पढ़ कर गए तो इतना दायरा, आपने बहुत ज़्यादा पढ़ा हुआ है वाइड में तो किस्मत आपकी बड़ी हो जाएगी। मतलब ये हुआ कि किस्मत भी आपकी तभी साथ देती है जब आप मेहनत करते हो। ऊपर वाला किसी, आप देखो, अगर किसी का, किसी मजदूर को अपने घर लाए, पूरे दिन उसने कोई काम किया, उसको मजदूरी देते हो ना, उसी तरह से ऊपर वाला भी अगर आप मेहनत कर रहे हो तो मजदूरी जरूर देता है। ये मेहनत आपकी मजदूरी जो है ना, इस मेहनत की वो ऊपर वाला देता है, किसी की नहीं रखता जी। मैं दस बार फेल हुआ हूं, लास्ट में ये लगने लगा था कि मेरी किस्मत में है ही नहीं गवर्नमेंट जॉब। और उसके बाद ये हुआ कि मैंने पांच एग्जाम दिए और पांचों के पांचों क्लियर हुए। कभी अपने बारे में बताऊंगा, अभी ये टाइम आपको कुछ चीज़ें बताने का है, अपने बारे में कभी शेयर करेंगे। देखिए, आप मेन चीज़ ये है कि क्या सोचते हो, कैसी सोसाइटी, कैसे आपकी संगत है और किस तरह से आप काम कर रहे हो उसे पाने के लिए, इन सब चीज़ों पे आपकी सफलता निर्भर करती है। अगर माइंड में नेगेटिविटी आई, माइंड में चीज़ें गलत होती गई, तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। हर काम हमारा माइंड ही तो करा रहा है। हम सो रहे हैं, जाग रहे हैं, खाना खा रहे हैं, भूख लग रही है, कहीं जा रहे हैं, बैठे बैठे पता नहीं क्या क्या सोचे जा रहे हैं, ये सब कौन करा रहा है? माइंड करा रहा है जी। इसलिए आपकी सफलता और आपकी विफलता दोनों के पीछे ही आपका माइंड है। जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि, जैसी दृष्टि वैसी ही सृष्टि, और जैसा आप प्रयत्न करोगे वैसी ही सफलता मिलेगी। तो इसलिए आपको मैं लास्ट में यही कहना चाहूँगा कि आप कुछ भी सोचे बिना, अब ये चार से छः महीने हैं, सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ कीजिए कि अपना एक शेड्यूल बनाइए और हो सके तो उसे डेली डेली बेसिस पे उसे देखिए कि आप आज कितने घंटे पढ़े हैं, कल कितना हुआ, पूरे वीक का बनाइए। फिर एक दिन मैं आपको शेड्यूल बनाना सिखा दूंगा, ठीक है। चलिए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा अगर कुछ भी प्रॉब्लम होगी, आगे उसे सॉल्व किया जाएगा जी। Thank you.